दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Deepak Himanshu और आप देख रहे हैं your Online Partner। आप लोगों के लिए प्रतिदिन daily current affairs की सीरीज जो आपके हर एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है मैं लेकर आ रहा हूं। दिन के 12 बजे प्रतिदिन ये आपको मिलेगी, तो देखना मत भूलिएगा। हर दिन का उसी डेट में मैं आपको देने वाला हूं। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहले मैं आपको प्रश्न दिखा रहा हूं और आप लोग भी उत्तर देने की कोशिश करेंगे। पहला क्वेश्चन है, कांगो गणराज्य के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? फटाफट उत्तर देते जाएंगे। तो कांगो गणराज्य के राष्ट्रपति के रूप में आप देख सकते हैं डेनिस ससौ नगेसो को चुना गया है। दूसरा क्वेश्चन हमारा यहां पर है, भारत ने कितने वर्ष तक चीन से उत्पन्न या निर्यात की जाने वाली बोतल ग्रेड पॉलीथाइलिन टेरेप्थेलेट के आयात पर एंटी डंपिंग शुल्क लगाया है? तो भारत ने 5 वर्षों तक का यह शुल्क लगाया है। तीसरा प्रश्न है, प्रतिवर्ष विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट सब लोग बताएंगे। प्रतिवर्ष विश्व रंगमंच दिवस 27 मार्च को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2021 में यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ और नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप एस पुरी ने गोरखपुर से किस शहर के लिए एक नई उड़ान सेवा को हरी झंडी दिखाई है? तो लखनऊ यहां पर करेक्ट आंसर होता है। लखनऊ के लिए नई उड़ान सेवा को हरी झंडी दिखाई है। अगला प्रश्न आपका यहां पर आता है, कौन सा संगठन विश्व विकास रिपोर्ट प्रकाशित करता है? तो विश्व बैंक संगठन जो है वो विश्व विकास रिपोर्ट प्रकाशित करता है। अगला क्वेश्चन सिक्स्थ नंबर यहां पर आपके सामने है, मार्च 2021 में किस बैंक के बोर्ड ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए 8000 करोड़ रुपए की बॉन्ड बोरोइंग सीमा को मंजूरी दी है? तो बेसिकली यहां पर अगर आप बात करते हैं मार्च 2021 में आईडीबीआई बैंक है जिसके बोर्ड ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए 8000 करोड़ रुपए की बॉन्ड बोरोइंग सीमा को मंजूरी दी है। अगला प्रश्न है हमारा यहां पर, हाल ही में किस देश के ज्वालामुखी माउंट मेरापी में विस्फोट हुआ है? तो जैसा कि आपने देखा इंडोनेशिया में ज्वालामुखी माउंट मेरापी में विस्फोट हुआ है। अगला प्रश्न है 8 नंबर, प्रधानमंत्री द्वारा एक भारत श्रेष्ठ भारतीय भारत कार्यक्रम की घोषणा किस वर्ष में की गई है? एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम की घोषणा किस वर्ष में की गई थी? 2015 में यह घोषणा की गई थी। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, भारत और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने हाल ही में किस शहर में बंगबंधु बापू संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो ढाका में यह उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है टेंथ नंबर, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार अधिनियम 2021 को अपनी स्वीकृति प्रदान की। दिल्ली के उपराज्यपाल कौन हैं? अनिल बैजल दिल्ली के उपराज्यपाल हैं।
अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, तीस मार्च को किस देश के राष्ट्रीय चिकित्सक, किस देश में राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है? तो तीस मार्च को यानी कि आज संयुक्त राज्य अमेरिका में राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन ट्वेल्थ नंबर है, वर्ष 2021 का रथबोन फोलियो पुरस्कार किसने जीता है? तो कारमेन मारिया मचाडो ने रथबोन फोलियो पुरस्कार जीता है। अगला क्वेश्चन है, आईएसएसएफ विश्व कप में महिला और पुरुष ट्रैप टीम स्पर्धाओं में किस देश ने स्वर्ण पदक जीते हैं, गोल्ड मेडल? तो भारत ने यह गोल्ड मेडल जीता है। अगला क्वेश्चन फोर्टीन नंबर है, महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से आशा भोसले जी को सम्मानित किया गया है। अगला फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन है आपके लिए, संयुक्त राष्ट्र शांति बल के लिए मेड इन इंडिया कोविड 19 टीके किस देश पहुंचे? तो संयुक्त राष्ट्र शांति के लिए डेनमार्क में पहुंचा है मेड इन इंडिया कोविड 19 टीका। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत का प्रथम भारत कोरियाई मैत्री पार्क कहां पर स्थापित किया गया है? तो दिल्ली में भारत कोरियाई मैत्री पार्क स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न है सेवनटीन नंबर, संरक्षण के प्रति अपने योगदान के लिए प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार जीतने वाले एशिया के एकमात्र रेंजर कौन हैं? महेंद्र गिरी एकमात्र रेंजर हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय रेंजर रेंजर पुरस्कार जीता है। एटीन्थ नंबर अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सार्वजनिक उद्यम के स्थायी सम्मेलन की नई अध्यक्ष चुनी गई है? सार्वजनिक उद्यम के स्थायी सम्मेलन की नई अध्यक्ष सोमा मोंडल को इस अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, मार्च 2021 में किस देश ने पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र में दो दिवसीय नौसैनिक अभ्यास शुरू किया है? तो मार्च 2021 में अमेरिका ने पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र में दो दिवसीय नौसैनिक अभ्यास शुरू किया है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने किस योजना को वर्ष 2025 से 26 तक बढ़ाने की घोषणा की है? तो यहां पर आपका खेलो इंडिया योजना है जिसको 2025-26 तक बढ़ाने की घोषणा की है। तो ये ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन था। और दोस्तों ये था आपका आज का 30 मार्च 2021 का Current Affairs जीके का क्वेश्चन, जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। कल दिन के 12 बजे हम 31 मार्च के प्रश्न के साथ आएंगे और प्रतिदिन आप दिन के 12 बजे योर Online Partner पर देख सकते हैं। तो सब्सक्राइब जरूर करिए और पूरा प्लेलिस्ट भी आपका इसका बना हुआ है जिसमें आप आगे के पूरे जो है Current Affairs देख सकते हैं। मिलते हैं कल के वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।